नमस्तार आज का विशह जिस पर हम बात करने वाले हैं वो है Mixed Skin Infections या ऐसे Infection जो जल्दी ठीक नहीं होते और हमारी तवचाओं पर होते हैं अक्सर आज कल देखने में आ रहा है कि लोगों की जागों में या बाहों में या ऐसी जगाओं पर जहां पर पसीना रुकता है कुछ ऐसे Infection हो रहे हैं जो जल्दी ठीक नहीं होते वे हर तरह का इलाज कर ले रहे हैं एरोपैथिक, आयरोपैथिक, होमेथिक लेकिन महीनों तक वो Infection ठीक नहीं होते एक मूल कारण है कि अक्सर लोग किसी चिकतसक का परामर्श नहीं लेते लेकिन एक अन्य कारण भी है और वो ये है कि अक्सर ऐसे Infection में लोग इस्तमाल करते हैं क्रीम्स का जो की अपने में तेली या ओईली होती है तेली या ओईली चीज वसीने के ऊपर तेरती है और नमी को बने रहने देती है ये Infection जो भी होते हैं वो अक्सर फंगल या बैक्टिरियल कारणों से होते हैं और दोनों को ही नमी की जरूरत होती है पानी की जरूरत होती है पनपने के लिए ऐसे में ये दवाएं निराकार हो जाती है अपने में अपना काम नहीं कर पाती है निशकाम हो जाती है निशक्री इसाबित होती है और वो infection लगातार बना रहता है, फैलता है, बढ़ता जाता है इसलिए आवश्यक है कि दो चीजों पर ध्यान दिया जाए एक, हम creams के बजाए powder के स्वरूप में किसी दवा का इस्तमाल करें dusting powder के नाम से अक्सर ये दवाएं जानी जाती है दोनों ऐर्विदिक और ऐलोपथिक क्षेत्र में कई अलग-अलग formula हैं जो की बजार में उपलब्द हैं दूसरा, जो साबोन हम इस्तमाल करें, वो इसमें तैली गूर्ण या ऐली गूर्ण कम हो वो तुचा को नुकसान कम से कम पहुचाए, रूखापन कम से कम पैदा करें यानि की कास्टिक ना हो और तुचा को मुलाइम बना के रखें इसलिए आवर्शेक है कि वो ग्लिसरीन बेस्ट कोई साबोन हो या उसका पी एच साधारन हो जिससे कि वो कम से कम तुचा को नुकसान करें धन्यवाद